दोस्तो साइकलोजी के अनुसार लोग आपको सिर्फ दो करुण से ही पसंद करते हैं पहला आप कितने काम्याब हो और दूसरा आप कितने सुन्दर दिखते हो और वहीं पर दोस्तो एक सोद के अनुसार आपका हस्ताक्षर आपके आत्मिश्वास से पूरी तरह जुड़ा रहता है जितना बड़ा आपका हस्ताक्षर होगा आपका कॉन्फिडेंस उतना ही अधिक होता है तो दोस्तो क्या आप ऐसी साइकलोजी सीखना चाते हो जो आपके जीवन में हर एक कदम पर आपके काम आने वाली है जैसे जैसे आप वीडियो में आगे बढ़ते जाओगे गारंटी है आपको होगे कि यह तो हमाईरे रियल लाइफ में होता है तो आईए जानते हैं कपड़े की दुकान में गए और वहाँ पर आपने एक जिन्स देखी और वह जिन्स है 5000 रुपे की अगर आप उस जिन्स के रेट कम कराना चाते हो तो दुकानदार से यह सब्द बोलिए दोस्त यह आपकी जिन्स है तो बहुत अच्छी मुझे यह जिन्स देखते ही पसंद आ गई थी पर इसका रेट तो 5000 रुपे है अगर इसका रेट 3000 रुपे होता तो मैं इसे पक्का खरीद लेता दोस्तो इससे क्या होगा कि दुकानदार साइकलोजिकल प्रभाव के करण आपसे आत्मिक रुप से जुड़ जाएगा और वो सोचेगा कि आपके पास 3000 रुपे ही होंगे और दोस्तो अगर दुकंदार को 3000 रुपे में जिनस को बेच कर कुछ थोड़ा भी मुनाफ़ा होगा तो वह आपको उस जिनस को 3000 रुपे में ही दे देगा दोस्तो कभी इस वैक्ट को ट्राई करके जरूर देखेगा दोस्तो आप किसी न किसी के साथ बहस या डिबेट तो जरूर करते होंगे और हो सकता है कि आप लास्ट में हार बान कर बैठ जाते होंगे वैसे अगर आप किसी ऐसे वाद विवाद को जीतना चाते हैं तो बहस के दोरान अपनी बातों को जल्दी जल्दी बोलना सीखे जैसे आप YouTube पर वीडियो की प्लेबैक स्पीड को बढ़ाते हो वैसे ही आपको अपनी बातों की स्पीड बढ़ानी है इसका पहला फाइदा तो यह है कि सामने वाला गलती से भी आपकी स्पीड नहीं पगड़ पाया तो आपकी बातों का उल्टा जवाब दे पाना उसके लिए असंभव हो जाएगा और इसका दूसरा फाइदा यह है कि अगर यह बैस कुछ लोगों के बीच हो रही है तो वहाँ पर मुझूद लोग आपकी तीवरवानी से प्रभावित हो जाएंगे और सबकोंसियसली वो आपको कॉंफिडेंट समझ लेंगे और वैसे भी दोस्तों जो बन्दा अपनी बातों पर कॉंफिडेंट होता है असली वीजयता तो वही होता है दोस्तों अगर आप एक स्टुडेंट हो तो इस बात पर विसेस ध्यान दीजेगा कि अगर एक्जाम में किसी क्वेस्टन का आंसर दे रहे हो तो उसकी स्टार्टिंग बिल्कुल दमदार तरीके से करे और लास्ट मतलब एंडिंग भी बिल्कुल सही दमदार तरीके से करे बीच में अगर आप थोड़ा बड़ा चड़ा भी देते हो इससे इतना फर्क नहीं पड़ेगा इस fact को match के question में मत लगा देना नई तो number 0 हो जाएंगे ये fact काम करेगा history या फिर social studies जैसे subject पर जिसमें आपको long question लिखने होते हैं और एक बात और अगर आप कोई speech दे रहे हो और अगर आपने starting दमदार कर दी और end भी दमदार कर दिया तो आप speech competition जीट जाओगे क्यों दोस्तो हैना ये amazing कभी इस fact को try जरू कीजेगा fact number 4 दोस्तो अगर आपका अपने पतनी मम्मी पापा दोस्त या फिर भाई बैन किसी से भी argument हो गया है मतलब की विवाद जगडा बहस आप इसे कुछ भी कह सकते हो और उसमें आपका point कमजोर है तो इस condition में आपके पास तीन option है या तो आप बंदर बंद कर सुनते रहो या फिर सोरी सोरी बोलते रहो और एक तरीका और भी है जिससे आप सोरी बोले बगार जगड़े को खतम कर सकते हो वो आपको किसी ने नहीं बताया होगा और दोस्तो अगर ये argument आपके पत्मी के साथ हो रहा है तो वो तीसरा तरीका ये है कि आप अपने पत्मी को बोलो यार आपने ये साड़ी आज कितने दिन बाद पैनी है ये तो बहुती गजब लग रही है बस जगड़ा खतम बाकि आप लोग समझदार हो यही तरीका दोस्तों के साथ भी चलता है जैसे किसी बात को लेकर आपका दोस्त आपको सुना रहा है तो उसे बोलो कियार आपने उस दिन उस आदमी के साथ क्या बैस की थी उसकी तो आपने बोलती ही बंद कर दी बस इतना सुनते ही वो सारे जगड़े भुला देगा बस आपका कहने का तरीका सही और प्रभावी होना चाहिए दोस्तो अगर आपके आर्गुमेंट मम्मे पापा भाई बैन पती या दोस्त इन में से किसी के साथ भी होती है तो एक बार इस फैक्ट को ट्राइ करके जरूर देखेगा दोस्तो इस साइकलोजिकल फैक्ट आपको सच में हैरान कर देगा जब हम किसी से हाथ जोड़ कर मिलते हैं तो इसका वेग्यानिक तर्क है कि जब सभी उंगलियों के सीर्ट से एक दूसरे के संपर्क में आते हैं और उन पर दबाव पड़ता है तो एक्यू प्रेशर के कारण उनका सीधा असर हमारे आखों, कानों और दिमाग पर होता है जिसके कारण हम सामने वाले को लंबे समय तक याद रख पाते हैं और दोस्तो साइकलोजी कहती है कि जितना ज़्यादा आप पहलिया सुलजाते हैं आपका दिमाग उतना ही तेज होता जाता है तो दोस्तो आज हम आपके लिए एक ऐसी पहलि लाए है जिसका आँसर आप कमेंट करके जरूर दे और पहली यह है कि एक लड़के ने पूछा कि मैरी मा की मा के पती कि लड़के की लड़की मेरी मा की कौन हुई और आपके option है option A बहन, option B भान जी, option C भती जी और option D पोती आप इसका answer कमेंट करके जरूब बताएं तो दोस्तो आज किस वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आप इस वीडियो का पार्टू चाते हैं तो हमें कमेंट करके जरूब बताएं और ऐसी मजदार वीडियो के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और गुडबाई